वेलकम टू माई क्लास वेलकम डियर इस्टुडेंट आज की क्लास बहुत ही इंपोर्टेंट है हम अपने डेली लाइफ में बहुत सारे चीज बोलते रहते हैं कि मेरा बच्चा दिन भर हसते रहता है रोते रहता है, खाते रहता है इस प्रकार की सेंटेंस हम डेली लाइफ में, डेली रूटिन में बोलते रहते हैं उसी प्रकार की सेंटेंस यह है मैं कहानी पढ़ते रहता हूं तुम नाजते रहते हो हम क्रिकेट खिलते रहते हैं वे दिन भर रोते रहता है वह दिन भर खाता रहता है वह घर पर काम करती रहती है लड़किया बहुत बाते करती रहती है यह हमारे दैनिक जीवन में डेली लाइप में यूज होता है आए इस पतार के सेंटेंस को हम इंगलिस में कैसे बोले, कैसे फ्रेम करे इस क्लास में हम सिखने का प्रयास करते हैं तो देखते हैं अगर इस पतार के सेंटेंस हो तो आता है subject keep या keeps फिर है on keep on या keeps on फिर वर्ब का फर्श्ट फार्म के साथ आई एंजी फिर अदर वर्ड इस पतार सेंटेंस हम फ्रेम करेंगे इस फ्रेम में तो I, you, we, they के साथ हम keep का use करेंगे और he, see, it, any name के साथ keeps का तो देखते हैं मैं दिन भर गाते रहता हूं I keep on singing all time तुम दिन भर गाते रहते हो You keep on singing all time हम दिन भर गाते रहते हैं We keep on singing all time वे दिन भर गाते रहता है They keep on singing all time इस sentence को पहचान का तरीका है गाते रहता है या गाते रहते हैं देखते हैं वे दिन भर गाता रहता है He keeps on singing all time यहां पर He, See, It, Any Name के साथ keeps आएगा He keeps on singing all time वे दिन भर गाते रहती है She keeps on singing all time राम दिन भर गाता रहता है राम keeps on singing all times मीरा दिन भर गाती रहती है मीरा keeps on singing all times चलिए कुछ और example के साथ हम इस sentence को समझने का प्रयास करते है मैं कहानी पढ़ते रहता हूं I keep on reading story तुम नाचते रहते हो You keep on dancing हम cricket खेलते रहते हैं We keep on playing cricket वे दिन भर रोते रहता है They keep on weeping all time वह हसता रहता है He keeps on laughing वह खाना पकाती रहती है She keeps on cooking food राम मोबाईल से खिलता रहता है राम किप्स आन प्लेइंग विद मोबाईल मैं दिन भर टिवी देखता रहता हूं I keep on watching TV all time तुम हमेशा गाना सुनते रहते हो You keep on listening music all time हम साइकल चलाते रहते हैं We keep on riding bicycle वे पत्र लिखते रहते हैं They keep on writing later इस सेंटेंस में काम होते रहता है वह दिन भर खाता रहता है He keeps on eating all time वह घर का काम करती रहती है She keeps on doing house work मोहन लकडी काटता रहता है मोहन keeps on cutting wood लड़किया बहुत बाते करते रहते हैं Girls keep on talking too much मैं सोते रहता हूँ I keep on sleeping तुम चित्र बनाते रहते हो You keep on drawing picture हम चाय पीते रहते है We keep on taking tea वे नहाते रहते है They keep on taking both इस में इस sentence में हमको समझा आ रहा है कि काम अधिक्तर होते रहता है सेर दहारते रहता है The lion keeps on rolling चिडिया उड़ती रहती है The birds keeps on flying यहाँ पर birds है इसलिए keep आया है अगर birds की जहाँ में bird होता तो यहाँ पर keeps हो जाता चलिए आगे देखते हैं कुता भौकता रहता है The dog keeps on barking मधमक्खी बिन्बिनाते रहती है मधमक्खी बिन्बिनाती रहती है B keeps on buzzing तो इस प्रकार हम sentence देखें कि इसमें काम अधिकतर हो